दोस्तों, एक ऐसा पेमेंट मेथड जिसमें कि आपको ना अपने कार्ड को स्वाइप करना है, ना अपने आपको कार्ड को किसी मशीन के अंदर डिप करना है, आपको बस अपने कार्ड को मशीन के ऊपर रख देना है और आपका ट्रांजैक्शन पूरा हो जाएगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ contactless card की, जो कि आजकल बहुत सारे बैंक आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जो आपके पास होगा पहले से। तो ये कैसे काम करता है, होता क्या है और इसमें क्या क्या सिक्योरिटी फीचर्स हैं, क्या क्या इसके एफ ए क्यूज़ हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं untechary. अगर आपका किसी पी ओ एस पे, किसी भी शॉपिंग मॉल में या फिर किसी भी जगह पे जहाँ पे आपको पेमेंट करना होता है, अगर उसमें एक अलग लाइन होती है visa paywave की या फिर मास्टर कार्ड के पे पास की, तो आपको वहाँ पे बहुत जल्दी कार्ड का ट्रांजेक्शन होता रहता है, क्योंकि आपको उसमें ना पिन डालना होता है ना उसमें कार्ड को स्वाइप करना होता है, आपको बस टच करना होता है कार्ड को उस मशीन के ऊपर, आपका पेमेंट हो जाता है। तो ये एक बहुत ही फास्ट पेमेंट का मेथड है, लेकिन इसमें भी कुछ आपको लिमिटेशन है पेमेंट का, तो वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। उसके पहले हम लोग ये बात कर लेते हैं कि ये काम कैसे करता है आपका कार्ड। तो आपको मैं ये बता दूं कि आपका अगर फोन है, जिस फोन में आपको एन एफ सी इनेबल्ड है, तो आप उस फोन से पेमेंट कर सकते हैं बिना किसी कार्ड के। जैसे सैमसंग का फोन हो गया, उसमें सैमसंग पे आता है। ऐसे ही बहुत सारे पेमेंट मेथड हैं जो कि एन एफ सी के थ्रू काम करते हैं। लेकिन यहाँ मैं बात कर रहा हूँ कार्ड की। आप अपने normal A T M debit card से, जो कि कॉन्टैक्टलेस इनेबल्ड है, मतलब visa paywave है या फिर मास्टर कार्ड का पे पास है, तो उससे आप कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको आर एफ I D होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, जो कि आपको एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, जिसकी वजह से आपका कार्ड से पेमेंट उस कार्ड रीडर पर रीड होता है और कार्ड रीडर फिर आपका कार्ड से कम्युनिकेट करता है और इसमें आपका कार्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है, जिसकी वजह से आपका पेमेंट हो जाता है। आपका जो कार्ड रीडर पी ओ एस पे है वो उसको रीड कर पाता है, समझ पाता है कि हाँ ये कार्ड है, इसमें से ये ट्रांजैक्शन मुझे लेना है। तो इसके लिए बस आपको अपने कार्ड को उस मशीन के ऊपर टैप करना है, टैप टू पे करना है और आपका पेमेंट पूरी तरह से हो जाता है। बहुत सारे पी ओ एस पे इस टाइप का सिंबल रहता है जो कि एक वाईफाई की तरह होता है, तो आप समझ लीजिए यहाँ पे आपका ये contactless card यहाँ पे एक्सेप्ट हो जा, हो सकता है। और इसमें आपको करना क्या होता है, सबसे अच्छी बात इसकी क्या है कि आपको अपने कार्ड को किसी को हैंड ओवर नहीं करना होता है और जब भी आपको पे करना होता है तो आपको बस उस रीडर के ऊपर अपने कार्ड को रख देना होता है, इससे आपका पेमेंट पूरा हो जाता है। लेकिन इसमें एक शर्त यह है कि आपका पेमेंट दो हज़ार से दो हज़ार रुपये से अंदर तक का होना चाहिए। अगर इससे ऊपर का पेमेंट होगा तो आपको फिर पिन डालना पड़ेगा या फिर आपको साइन करना पड़ेगा पेमेंट पूरा करने के लिए। तो मैं आपको वो कार्ड दिखा दूँ, जैसे मेरा ये कार्ड है, यहाँ पे आपको एक वाईफाई टाइप का सिंबल बना हुआ होगा जिसपे कि visa paywave लिखा हुआ होगा। तो अगर इस तरह का सिंबल आपके कार्ड के ऊपर भी है तो आप एक कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसकी ट्रांजैक्शन की वैल्यू आपको दो हज़ार रुपये से अंदर तक की होनी चाहिए। अगर उससे ज़्यादा की है तो फिर बात वही रुक जाती है कि आपको पिन डालना पड़ेगा या फिर आपको साइन करना पड़ेगा। लेकिन जब आपको दो हज़ार रुपये से अंदर तक की शॉपिंग करनी होती है तो आप भी बहुत जल्दी में होते हैं, आप नहीं चाहते कि आप एक लंबी लाइन में लगे, तो आप इस कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आपके समय को बहुत ज़्यादा, मैं बता रहा हूँ, मैं इसको बहुत दिनों से यूज कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा समय की समय की बचत होती है आपकी। अब ये बात कर लेते हैं कि ये कार्ड आपका कितना सेफ है। बहुत लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अगर उनके पीछे वाले वॉलेट पे या फिर उनके वॉलेट में ये कार्ड रखा हुआ होगा और कोई आके वो मशीन टच कर दे तो शायद उनके कार्ड से वो पेमेंट हो जाए। तो मैं आपको ये बता दूं कि इस कार्ड से पेमेंट होने के लिए आपको कार्ड और रीडर की जो दूरी है वो फोर सेंटीमीटर या उससे कम की होनी चाहिए और एक सही जगह पे प्लेस्ड होना चाहिए, तभी ये कार्ड आपका पेमेंट जनरेट करता है और वो रीडर आपका पेमेंट एक्सेप्ट करता है। और इन कार्ड्स में प्रोटेक्शन आपको सेम वही उसी तरह की मिलती है जो कि आपको एक E M V chip card में आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। और इन कार्ड्स में आपको मल्टी लेयर प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि आपको चार सेंटीमीटर से कम की दूरी होनी चाहिए contactless card के लिए, तभी आपका ट्रांजेक्शन हो पाएगा। साथ ही आपको ये हर ट्रांजेक्शन के लिए एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन कोड जनरेट करता है, तो एक ट्रांजेक्शन के लिए एक ही पेमेंट हो सकता है। अब हम लोग बात कर रहे हैं कुछ एफ ए क्यूज़ की जो कि आपके मन में सवाल उठ रहा होगा, जिसमें सबसे पहला है कि अगर मैं किसी टर्मिनल के पास जाऊं तो वहां से पेमेंट कट सकता है क्या मेरे जेब से, या मैं अगर किसी लाइन में खड़ा हूं पी ओ एस के पास तो क्या मेरे कार्ड से पेमेंट वहां पर कट जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको जैसा मैंने बताया कि इसकी दूरी आपको फोर सेंटीमीटर से कम की होनी चाहिए और एक सही प्रॉपर जगह पे होना चाहिए कार्ड के ऊपर, तो ही आपका पेमेंट इसके अंदर होगा। अगले अगला क्वेश्चन ये कि अगर कोई फ्रॉड ये करना चाहे कि आपके वॉलेट में कार्ड हो और पास में आके मशीन सटा दें आपके वॉलेट के पास, तो क्या कार्ड से पेमेंट हो जाएगा? तो मैं आपको ये बता दूं कि जो भी ऑथराइज्ड कार्ड रीडर्स हैं या फिर जो भी कार्ड मशीन है ऑथराइज्ड, पेमेंट बस वहीं से हो सकता है, क्योंकि contactless card के सिक्योरिटी को लेकर जो भी कंपनी इसको इशू कर रही है, जैसे कि वीजा हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है इस चीज़ को लेके कि इस तरह का फ्रॉडलेंट ऐसा ना हो। अगला क्वेश्चन ये कि अगर आप अपने कार्ड को दो तीन बार टैप कर दे तो क्या दो तीन बार ट्रांजैक्शन आपका हो जाएगा, सेम अमाउंट कट जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक ट्रांजैक्शन के लिए एक ही कोड जनरेट होता है, तो अगर आपका एक बार पेमेंट हो चुका है कार्ड से तो आप उसको अगर कितनी बार भी टैप कर ले तो आपका पेमेंट नहीं होने जा रहा है, क्योंकि पेमेंट से पहले पता है आपको कि जो भी पेमेंट ले रहा है, जो भी कार्ड, जो भी सामने वाला है जो कि आपके पेमेंट को रिसीव करेगा, वो पहले अमाउंट को एंटर करता है और उस अमाउंट को एंटर करने के बाद एक कोड जनरेट होता है जो कि एक ही ट्रांजैक्शन के लिए वैलिड होता है। तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आप अगर दो तीन बार कार्ड को टैप करते हैं तो आपका ट्रांजैक्शन दो तीन बार कटता है, ऐसा नहीं होगा। अगला क्वेश्चन ये कि अगर आपके पास दो तीन कार्ड हो, यही contactless card हो, तो अगर आप उसको मशीन के पास ले जाते हैं तो क्या तीनों कार्ड से पेमेंट होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी कार्ड आपका ज़्यादा क्लोजर होगा आपके रीडर से तो उस कार्ड से पेमेंट होगा, और पेमेंट किस कार्ड से हुआ ये जानने के लिए आप जहाँ पे पेमेंट कर रहे हैं उससे पूछ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको चार लास्ट डिजिट का कार्ड का नंबर शो होगा, तो आप ये जान पाएंगे कि किस कार्ड से आपका पेमेंट हुआ है। तो ये थे कुछ एफ ए क्यूज़ और आपके सारे डाउट्स, और ये कार्ड कैसे काम करता है, ये कार्ड होता क्या है। अगर आपके पास ये कार्ड अभी तक नहीं है तो आप सिंपली अपने बैंक में जाके, आपका जो भी बैंक है वहाँ पे इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको ये कार्ड मिल जाएगा। बहुत सारे बैंक इसको प्रोवाइड कर रहे हैं अभी। तो ये थी एक पूरी जानकारी। शायद आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.